Second Golden Rule है कि हम अपनी Imagination को Reality में बदलेंगे। Imagination को Reality में बदलेंगे, कल्पना को हकीकत में बदलेंगे। तो अब मैं आपको कुछ सोचने के लिए बोलूंगा। जो मैं आपको सोचने के लिए बोलूंगा वो आपने डेली सोचना है, डेली प्रैक्टिस करना है। चाहे किसी भी स्टेज पे जाना है, उससे पहले एक बार आंख बंद करके वही सब सोचना है जो मैं आज आपको बोलूंगा, और उसके बाद आप देखना बच्चों चमत्कार हो जाएगा, आपके मन से सारा डर गायब हो जाएगा। सबसे पहले आपने क्या करना है, आंखें बंद करने के बाद आपने ऐसी जगह पे खड़ा होना है जहां पे आप तीन से चार कदम चल सके। ठीक है, one two three and four. Same इसी तरह से चार कदम पीछे, one two three and four. ठीक है, कई बच्चे कैसे करते हैं, कदम ऐसे काउंट करते हैं, वन टू थ्री फोर। नहीं, आपको दोनों कदम एक साथ आगे लेके जाने हैं और फिर उनको रोक लेना है। ये एक लेवल हो गया, दूसरा लेवल, तीसरा लेवल, ठीक है, एंड चौथा लेवल। अब हमने करनी है, क्या करनी है, कल्पना, इमेजिन। कोई प्रेशर नहीं है, कोई वजन नहीं लगाना, जो दिमाग में आए, जो मैं बोलूं उससे रिलेटेड जो भी कुछ आपके दिमाग में आए वो सोचना है। ऑलराइट, चलिए करते हैं। बहुत मजेदार टेक्निक है। सबसे पहले take a deep breath, close your eyes, spine सीधी कर लो, एक लंबी सांस लो, गहरी लंबी सांस लो, कमर सीधी करो and close your eyes. Take a deep breath, close your eyes. कमर बिल्कुल सीधी होनी चाहिए सभी बच्चों की, you should have a straight spine. Take a deep breath and relax, close your eyes. धीरे धीरे सांस लेते रहें, आंखें बंद करेंगे सभी, किसी भी बच्चे की आंखें खुली हुई नहीं दिखनी चाहिए। एक्सरसाइज तभी समझ में आएगी when you have closed eyes. Eyes बंद करें सभी, कीप योर आईज क्लोज। लंबी गहरी सांस, कमर सीधी, आंखें बंद। कुछ भी हो जाए अगली दो मिनट तक आपने अपनी आंखें बंद ही रखनी है। Close your eyes, very good. Now when you have closed eyes, आपने जस्ट इमेजिन करना है कि आपके सामने एक गोल्डन रोड है, सोने की बनी हुई सड़क है, सुनहरी सड़क है। जस्ट इमेजिन, कल्पना कीजिए, सोचिए, सोचने में कोई पैसे नहीं लगते। सो कमर सीधी करें, आंखें बंद करें और सोचें कि आप जहां हैं वहां से थोड़ी सी आगे एक लंबी सुनहरी सड़क है, सोने की बनी हुई सड़क है। जस्ट इतना इमेजिन करें। जब तक दिमाग में वो सोने की सड़क नहीं बनेगी तब तक आगे की एक्टिविटी बढ़ेगी नहीं। So keep your eyes closed and imagine, think, सोचिए कि एक सड़क है वो सोने की बनी हुई है, सोचना है। Very good. Now imagine करें कि आप उस सड़क पे जैसे ही पहला कदम रखते हैं आप पहुंच जाते हैं आज से तीन महीने बाद, तीन से चार महीने बाद, जब आपके फाइनल एग्जाम का रिजल्ट आने वाला है, आप फ्यूचर में पहुंच जाते हैं।
Just imagine, take a deep breath, close your eyes और एक कदम आगे उस गोल्डन रोड पे चढ़ने की कोशिश करें। जैसे ही आप उस गोल्डन रोड पे चढ़ते हैं, इमेजिन करें आप पहुंच जाते हैं 2024 के एग्जाम डिक्लेरेशन डे या रिजल्ट डिक्लेरेशन डे पे। आज वो दिन है जब आपका रिजल्ट आने वाला है और आप 2024 में फ्यूचर में पहुंच चुके हैं। जस्ट इमेजिन आपके सामने एक बोर्ड लगा हुआ है, उस बोर्ड पे लिखा है 2024 आपका स्वागत करता है, 2024 आपका स्वागत करता है, वेलकम्स यू, और नीचे आपका नाम लिखा है और अपने नाम के पास अपने सिग्नेचर करें, जस्ट साइन इट, अपने नाम के पास अपने सिग्नेचर करें। और जैसे ही आप सिग्नेचर करते हैं, इमेजिन करें आपकी ड्रेस चेंज हो जाती है, आपने बिल्कुल नए कपड़े पहने हुए हैं और अब आप पहुंच गए हैं अपने स्कूल के मेन गेट के ऊपर। दिमाग में सोचिए आपके स्कूल का मेन गेट कैसा दिखाई देता है, उसका कलर क्या है, डिज़ाइन क्या है, आपने जो कपड़े पहने हैं वो कैसे हैं। उस रिजल्ट डिक्लेरेशन डे पे आप अपने स्कूल के गेट पे हैं तो बहुत सारे बच्चे, पेरेंट्स स्कूल के अंदर जा रहे हैं और आप भी अपने पेरेंट्स के साथ स्कूल के अंदर जा रहे हैं। इमेजिन करें आपके साथ आपके पेरेंट्स भी आ गए हैं और धीरे धीरे आप स्टेज के ऊपर चढ़ रहे हैं। जैसे जैसे आप स्कूल के अंदर जा रहे हैं, बहुत सारे लोग, बच्चे आपको देख रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, आपके क्लासमेट्स हैं, आपके टीचर्स हैं, स्कूल में काम करने वाले बाकी वर्कर्स हैं। उन सभी को देखते देखते जहाँ पे आपके स्कूल को आ, की स्टेज है, जहाँ पे ज़्यादातर प्रोग्राम होते हैं, वो देखिए बहुत सुंदर डेकोरेट की गई है और ऑडियंस में बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं। जस्ट इमेजिन, बहुत सारे बच्चे वहाँ ऑडियंस में बैठे हैं, पेरेंट्स बैठे हैं और उन पेरेंट्स के बीच में आपके पेरेंट्स भी बैठे हैं। ध्यान से सोचिए, देखिए उनको, वहाँ पे बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत सारा शोर है, ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिए। स्टेज पे माइक पे कोई बोल रहा है, सुनिए वो क्या बात कर रहे हैं। स्टेज के ऊपर बहुत सारे लोग बैठे हैं, आपके प्रिंसिपल बैठे हैं, वाइस प्रिंसिपल बैठे हैं, कुछ टीचर्स बैठे हैं, कोई सेलिब्रिटी, कोई गेस्ट आया हुआ है वो भी बैठे हैं। सोचिए वो कौन हो सकते हैं। जस्ट थिंक दैट. और अब स्टेज से आपका नाम पुकारा जाता है। ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिए। स्टेज पे आपका नाम पुकारा जाता है, आपकी क्लास का नाम पुकारा जाता है और आपको स्टेज पे बुलाया जा रहा है। धीरे धीरे अपने आप को स्टेज पे चढ़ते हुए इमेजिन करें। जस्ट इमेजिन कि आप स्टेज पे चढ़ रहे हैं।
और जैसे ही आप स्टेज पे पहुंचते हैं, आपकी बॉडी पोस्चर जो है वो पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है। आपके चेहरे पे एक प्यारी सी स्माइल है, अपने आप को देखने की कोशिश करें, आपके चेहरे पे एक प्यारी सी स्माइल है, एक प्राउड है, अपने आप पे गर्व हो रहा है आपको। आपको इतने सारे बच्चों में से आपको स्टेज पे बुलाया जा रहा है। स्टेज पे जितने भी लोग बैठे हैं वो खड़े होकर आपका तालियों से स्वागत कर रहे हैं। तालियों की तेज गड़गड़ाहट को सुने, सभी लोग तालियां बजा रहे हैं, सुनिए उस तालियों की बजाने की आवाज़ को। और जैसे जैसे आप स्टेज पे चढ़ रहे हैं, अब आप सेंटर ऑफ द स्टेज पहुंच चुके हैं। आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंटली खड़े हैं, आपके पैर बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे आपको बताया गया है, आपको प्रैक्टिस कराई गई है, आप रिलैक्स हैं, चेहरे पे प्यारी सी स्माइल है और आप ऑडियंस को देख रहे हैं। ऑडियंस में पेरेंट्स को देख रहे हैं, पेरेंट्स के बीच में आपके पेरेंट्स बैठे हैं, पेरेंट्स के पीछे स्टूडेंट्स बैठे हैं। देखिए ध्यान से, बहुत सारे बच्चे हैं, कलरफुल ड्रेसेस हैं, बहुत बड़ा प्रोग्राम है। और स्टेज पे वो चीफ गेस्ट आपके पास आ रहे हैं, उनके हाथ में एक बहुत प्यारी सी ट्रॉफी है, एक मेडल है। वो ट्रॉफी आपको दी जा रही है, आप प्यारा सा स्माइल दे के फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। वो मेडल आपके गले में पहनाया जा रहा है, आप धीरे से अपनी गर्दन झुकाइए, उस मेडल को अपने गले में पहनिए। और स्टेज के ऊपर अब आपको माइक के ऊपर बुलाया जा रहा है। Now you are on the mic. अब आप ऑडियंस को कह रहे हैं, देखिए क्या बात कर रहे हैं आप। आप थैंक्स कह रहे हैं गेस्ट का, थैंक्स कह रहे हैं टीचर्स का, स्कूल का, सभी बच्चों का, अपने पेरेंट्स का। और इस कॉन्फिडेंट अंदाज में ट्रॉफी हाथ में उठा के एक फाइनल पोज दे रहे हैं आप, जैसे आपने बहुत कुछ अचीव किया है और आपने हाथ में ट्रॉफी उठा के एक फाइनल पोज दिया है। उस ट्रॉफी को दिखाते हुए आप दूसरी तरफ से धीरे धीरे नीचे उतर रहे हैं और जाके अपने फ्रेंड्स के बीच में बैठ रहे हैं। फ्रेंड्स आपके लिए बहुत खुश हैं, चीयर कर रहे हैं। अब इस ट्रॉफी और मेडल के साथ आप वहां से वापस आ रहे हैं। वापस आइए और आ जाइए वापस उसी बोर्ड के पास जहां पे आपने सिग्नेचर किए थे, 2024 वेलकम्स यू, आपने वहां पे अपने साइन किए थे। अब जैसे ही आप उस बोर्ड को देखते हैं, आपके हाथ में वो ट्रॉफी भी है, मेडल भी है। अब एक कदम और आगे बढ़ाएंगे और आप पहुंच चुके हैं 2025 के अंदर। आप सोचिए, आज से दो साल बाद अगले 2025 में आप स्टेज पे जा रहे हैं, सेम प्रोसेस, बट अब आपकी ड्रेस कुछ नई है, कुछ अलग है। 2025 वेलकम्स यू जहां पे लिखा था वहां पे अपने और स्टाइल से अपने सिग्नेचर करिए।
और पहुंच जाएं स्टेज पे वापस। दोबारा अपने आप को स्टेज का एक्सपीरियंस दीजिए। आज जो स्टेज मिली है वो एग्जाम के बारे में नहीं है, रिजल्ट के बारे में नहीं है, वो कुछ और है। सोचिए किस चीज़ के लिए आपको स्टेज पे बुलाया जाए, क्या अवार्ड आपको मिलना चाहिए, डांस का, सिंगिंग का, स्पोर्ट्स का, हैंडराइटिंग का, ड्राइंग का, किस चीज़ का अवार्ड आपको चाहिए? आपके अंदर वो क्या टैलेंट है जो 2025 में आप चाहते हैं कि लोग उसको अप्रिशिएट करें, आपको स्टेज पे बुलाया जाए, आप स्टेज पे बात करें। जो भी आपकी डिज़ायर है उसको एक शेप दीजिए, उसको कल्पना को पूरा कीजिए और सोचिए वही सब आप स्टेज पे हैं, बहुत बड़ा शानदार प्रोग्राम है, ऑडियंस बैठी है, आपके पेरेंट्स बैठे हैं, आप कॉन्फिडेंटली स्टेज पे चढ़ रहे हैं and people are very happy to see you on stage. लोग आपके लिए तालियां बजा रहे हैं, सुनिए आपका नाम पुकारा जा रहा है, लोग चीयर कर रहे हैं, उस आवाज़ को सुने, महसूस कीजिए उस फीलिंग को। स्टेज पे जब आप पूरी तरह से रिलैक्स एंड कॉन्फिडेंट है, उस फीलिंग को महसूस करें। और स्टेज पे दोबारा आपको एक बहुत प्यारी शील्ड ट्रॉफी दी जा रही है। उस ट्रॉफी के नीचे लिखा है कुछ कि ये ट्रॉफी किस चीज़ के लिए है, ध्यान से पढ़ने की कोशिश कीजिए। और इसी ट्रॉफी को दोबारा उसी विनिंग पोजीशन में हाथ में दिखाते हुए लोगों का धन्यवाद कीजिए माइक पे और धीरे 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 वापस आइए। वापस से हम पहुंचेंगे जहां पे हमने सिग्नेचर किए थे। अब की बार हम एक कदम पीछे आएंगे, 2024 में आएंगे। जहां पे आपने 24 में सिग्नेचर किए थे वहां पे पहुंचते ही अब आपके हाथ में वही पुरानी ट्रॉफी और वही मेडल आपके गले में है। वही सब चीज़ें याद कीजिए, वो ड्रेस वापस वही आपके ऊपर आ चुकी है। और इन सभी को याद करते हुए एक कदम पीछे सेम पोजीशन पे आ जाएंगे जहां आप गोल्डन रोड पे चढ़ने से पहले पहुंचे थे। और यहां पहुंच के आप वापस उसी नॉर्मल ड्रेस में हैं जहां आप थे, वही पोजीशन है जहां से आपने शुरू किया था। मन मन में अपना नाम 5 बार दोहराएं, I can do it, I am the best, 5 बार दोहराएं। दोनों हाथों को रब करें, धीरे से आंखों पे रखें, एक लंबी गहरी सांस लें और धीरे धीरे आईज ओपन करें। जिस भी बच्चे ने ये एक्सरसाइज मेरे साथ लगातार की है उसको बहुत कॉन्फिडेंट, बहुत रिलैक्स महसूस हुआ होगा, दैट फॉर श्योर। अब ये जो एक्सपीरियंस आपने आज लिया है, कुछ मिनटों में, 10 मिनट में आपने एक एक्सपीरियंस लिया है, ये एक्सपीरियंस आपने अपने ब्रेन को बार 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 दिलाना है।
देखिए, आप दो तरीके से सीखेंगे। पहला, आप फिजिकली एक चीज करेंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे और उसको सीख जाएंगे, आपकी बॉडी, आपका ब्रेन उसको अडेप्ट कर लेगा। लेकिन एक और तरीका है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए आपको फिजिकल इतना मेहनत करने की जरूरत नहीं है जितना आपकी Imagination को मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि आपका ब्रेन Imagination और Reality में फर्क नहीं जानता। तो जितना प्रैक्टिस आप यहां कर रहे हो, आपका ब्रेन उसको रियल समझेगा और अगली बार जब भी आपको मौका मिलेगा स्टेज पे जाने का, भाग के जाएंगे स्टेज पे, कॉन्फिडेंटली खड़े होंगे, वेट कर रहे होंगे अपनी ट्रॉफी का, अपने अवार्ड का, और स्माइल के साथ सबका थैंक यू कह रहे होंगे। जो भी आपको बोलना है आप बोलेंगे और प्यार से निकल जाएंगे। कोई भी नर्वसनेस, हेजिटेशन नहीं होगी, क्योंकि ये काम आप पहले सैकड़ों बार प्रैक्टिस कर चुके होंगे अपने ख्यालों में, अपनी Imagination में, अपनी सोच में। आपके ब्रेन के अंदर आपने इस दुनिया को कई बार जिया है और रियल लाइफ में जब आप जाएंगे तो आपके ब्रेन के लिए वो सिचुएशन नई नहीं होगी, वो सिचुएशन पुरानी होगी, बिकॉज आपने उसको कई बार प्रैक्टिस किया है।